हेलो एवरीवन, देखिए हम लोग यहाँ पर एक दूसरा पेपर डिस्कस करेंगे जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो है 2018 का है पेपर और 10 10 2018 का ये पेपर है और ये जो है वो तीसरे शिफ्ट का है, शिफ्ट थ्री का पेपर है 10 तारीख का। तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं। हम लोग यहाँ पर मैथ के सेशन पर फोकस करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन आपका दे रखा है, सुहानी ने खरबूजे, अनानास और केलों का उपयोग करके फलों का एक सलाद बनाया। फलों के कुल भार का एक बटे पाँच भाग खरबूजे था, शेष तीन बटे चार जो है केलों का था, तो कुल भार का कितना जो है अनानास का था। ऐसे क्वेश्चंस में हमने आपको बताया था कि जो डिनोमिनेटर होगा, डिनोमिनेटर होगा उसका एलसीएम हम लोग मान लेंगे कि फल का कुल भार होगा। कुल भार कितना हो जाएगा बीस। ये ट्रिक आप लोगों को बताई गई थी। अब उसके बाद देखिए फलों के कुल भार में से एक बटे पाँच खरबूजा, तो यहाँ पर बात हो रही है खरबूजे की, यहाँ पर जो बात हो रही है वो खरबूजे की। खरबूजा कितना है एक बटे पाँच भाग, एक बटे पाँच भाग कितना हो जाएगा चार, चार हो गया। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, शेष का तीन बटे चार, शेष का तीन बटे चार यानी बीस में से चार तो खत्म हो गया, बचा सोलह। इस सोलह का तीन बटे चार निकालना है भाई, सोलह का तीन बटे चार निकालोगे तो कितना आएगा, ये आपका चार तिया बारह, बारह आ गया। बारह क्या है, ये बनाना है, ये आपका क्या आ रहा है बनाना, ठीक है। अब उसके बाद में नेक्स्ट क्या बोला गया है, उसके बाद बोला गया है शेष भाग का तीन बटे चार भाग केलों का था, फलों के कुल भार का कितना अनानास होगा, तो बचा वाला जो भी है वो अनानास होगा। बारह चार सोलह हो चुका है, बचा कितना चार, चार बच गया ना, चार बच गया। कितना भाग है भाई, तो चार बटे टोटल कितना था बीस, चार बटे बीस यानी कि एक बटे पाँच। तो आपको यहाँ पर एक्स मानने की जरूरत नहीं है, उससे क्वेश्चन बड़ा होगा और ऑप्शन यहाँ पर फोर इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ेंगे और बहुत ही जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है, यदि प्लस का अर्थ है गुणा, प्लस का अर्थ है गुणा, तो भैया अठारह गुणे बत्तीस कर लेना है, ठीक है। माइनस, माइनस का अर्थ है भाग, भाग लगा दीजिए फोर इंटू गुणा का अर्थ है माइनस, तो माइनस का आठ कर लेंगे, एंड भाग का अर्थ है प्लस, प्लस थ्री। इसको सॉल्व करना है, ये आपका कितना हो जाएगा आठ, आठ चक्कू बत्तीस, अठारह अठे एक सौ चौवालीस, माइनस का फाइव, यहाँ पर आप देखोगे तो ये आपका नाइन हो गया और नाइन यूनिट डिजिट यानी one thirty nine, option number B इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है, ये जो बार दे रखा है इसको आपको कन्वर्ट करना है फ्रैक्शन में, और आप लोगों को पता होना चाहिए भाई ये इंपॉर्टेंट है और बेसिक सा है, इसमें आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हम लोग क्या करते हैं, जो नंबर कंप्लीट दे रखा होता है पहले उसको लिखेंगे, 345 हो गए, हो जाएगा। फिर उसके बाद में माइनस करना होता है कितना, जो बार में नहीं है, जो टर्म जो है वो बार में नहीं है उसको हमको माइनस करना होता है, तो माइनस का थ्री कर देंगे, ठीक है, जीरो थ्री करेंगे, वो बात एक ही है, थ्री करना होगा। अब उसके बाद में कितने अंकों पर बार है, दो अंकों पर, तो नाइन नाइन हो गया, और कितने पर बार नहीं है उसके लिए जीरो लगाते हैं, तो आपका ये हो गया जीरो। बस इसको सॉल्व करना है, ये आपका क्या हो गया तीन सौ बयालीस, तीन सौ बयालीस अपान nine nine zero, nine nine zero, ठीक है। तो यहाँ पर सॉरी दो अंक है ना आपके पास, दो अंक है तो आपके पास यहाँ पर डबल जीरो लगेगा भाई, दो अंकों पर बार है और दो अंकों पर बार नहीं है तो दो अंक जो है वो नौ नौ बनेंगे और जीरो जीरो बनेगा, ठीक है। ये आपका दो से कटेगा, कितना हो जाएगा एक सौ इकहत्तर, नीचे भी दो से कट करेंगे फोर हो गया, नाइन हो गया, फाइव हो गया, जीरो हो गया। अब ये आप देख सकते हो 19 का मल्टीपल है, एक सौ इकहत्तर जो है 19 का मल्टीपल है। तो ऑप्शंस में आप चेक करिए 19 कहाँ पर आ रहा है, तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, भाई दो दो हैं, और ये भी 19 का मल्टीपल है, ये भी हो सकता है। तो अब तो आपको सॉल्व करना पड़ेगा। ये 9 से कटेगा, नौ पना पैंतालीस, नौ पना पैंतालीस जीरो और उन्नीस नवा एक सौ इकहत्तर, यानी उन्नीस बटे पाँच सौ पचास मिल गया ऑप्शन। कौन सा मिला भैया, कौन सा मिल गया, कौन, बी, बी ऑप्शन जो है वो इसका राइट हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है, यदि 100 वर्षों की अवधि में सामान्य वर्ष जो है वो तो 365 दिन का होता ही होता है, पी सामान्य वर्ष है तो पी का मान क्या हो सकता है। तो सबसे पहले आप देखिए 100 वर्ष में अगर हम लोग लीप ईयर निकालें तो लीप ईयर जो है कितने हो सकते हैं, 25। ये जो 25 आपका आया है ना, ये मैक्सिमम होता है कि 100 साल में मैक्सिमम जो है 25 लीप ईयर होंगे, इससे ज़्यादा तो बिल्कुल नहीं हो सकते हैं। हाँ इससे कम हो सकता है, इससे कम हो सकता है, 24 हो सकते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर बताना है कि भाई पी सामान्य वर्ष, सामान्य वर्ष कितने होंगे। अगर ये बात की जाए भाई लीप ईयर है, लीप ईयर 100 साल टोटल थे, हर 4 साल के बाद लीप ईयर आता है, तो इसका मतलब है कि लीप ईयर जो है वो कितने होंगे 100 साल में, 25 हो सकते हैं। अगर 25 लीप ईयर होंगे तो नॉर्मल ईयर, नॉर्मल ईयर भाई 75 होंगे, 75 होंगे, ये आपके क्या हो जाएंगे नॉर्मल ईयर। लेकिन हमने आपको भाई बताया कि ये जो 25 लीप ईयर हैं ये मैक्सिमम हो सकते हैं, ऐसा नहीं कि 25 ही होंगे, ये आप नहीं कह सकते हो। हाँ 25 से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। तो यहाँ पर अगर डेटा इधर उधर होगा, डेटा अगर आपका इधर उधर होगा तो यहाँ पर ये 24 भी आ सकते हैं, लीप ईयर जो है वो 24 भी आ सकते हैं 100 साल में, 100 साल में लीप ईयर 24 भी आ सकते हैं। तो फिर आपका जो है अगर 24 लीप ईयर हुए तो ये नॉर्मल ईयर बढ़ जाएगा, 76 हो जाएगा। टोटल तो ईयर आपके पास कितने हैं, 100 साल हैं। 100 साल में अगर 24 लीप ईयर हैं तो 76 नॉर्मल हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर जो बी है वो करेक्ट होगा। भाई यहाँ पर 75 ऑप्शन में तो था नहीं, तो हम 75 नहीं लगा सकते थे। दूसरा क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटी सोचनी पड़ेगी, दैट इज 76। अगला क्वेश्चन दे रखा है कि कौन सी संख्या 12 से विभाजित है। तो 12 को अगर आप देखोगे तो तीन गुणे चार है, 12 क्या है, तीन गुणे चार। तो सबसे पहले 4 की डिविजिबिलिटी चेक करते हैं। लास्ट के दो डिजिट 4 से डिविजिबल होने चाहिए, लास्ट के दो डिजिट 4 से डिविजिबल होने चाहिए, सभी डिविजिबल हैं भाई, 4 से तो सारे डिविजिबल हैं। अब आपको 3 चेक करना पड़ेगा, और 3 के लिए क्या रूल है, सभी जो अंकों का सम है वो 3 से डिविजिबल होना चाहिए, या फिर डायरेक्ट 3 कट गया, 6 कट गया, 6 4 10, 3 से डिविजिबल नहीं है, 3 कट गया, 3 कट गया, 6 4 10, 3 से डिविजिबल नहीं है। यहाँ पर देखोगे 6 कट गया, 3 कट गया, 5 4 9, 3 से डिविजिबल है, ये वाला नंबर 3 से डिविजिबल है। लास्ट भी चेक करना पड़ेगा आपको, 3 कट गया, छः चार, छः चार दस हो गया, दस चार चौदह, चौदह तीन से डिविजिबल नहीं है, गलत हो गया भाई। तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो सही होगा, वो 4 से भी डिविजिबल है और 3 से भी डिविजिबल है, तो सी जो ऑप्शन है वो इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए अगला क्वेश्चन जो आपका दे रखा है, वहां पर अगर आप देखोगे टू एक्स बराबर इतना दे रखा है, टू अपॉन एक्स बराबर इतना दे रखा है, तो आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर two x plus two upon x कर लेते हैं, two x plus two upon x करेंगे, सॉरी यहाँ पर जो है इससे कोई भी बात नहीं बनेगी, आपको कुछ और सोचना पड़ेगा। क्या सोचना पड़ेगा, टेन और सेक को देखने के बाद आपके माइंड में आना चाहिए कि sec square minus tan square बराबर एक, ठीक। तो आपको क्या करना है, आपको यहां पर करना है कि भाई एक्स की वैल्यू निकालो, एक्स की वैल्यू निकालो तो ये आपकी आएगी सेक ए अपान टू, एक्स की वैल्यू होगी। हमको यहाँ एक्स स्क्वायर चाहिए, यहाँ पर वन अपान एक्स स्क्वायर चाहिए, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी sec square A upon four, sec square A upon four. और यहीं पर अगर हम लोग फोर अपान एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकालें, four upon four upon x square की वैल्यू निकालें, फोर अपान एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकालें, तो ये आपकी हो जाएगी टेन स्क्वायर ए। भाई इसमें हमने क्या किया, इसमें हमने दोनों साइड स्क्वायर कर दिया, इसमें हमने क्या किया, दोनों साइड स्क्वायर कर दिया। अब देखिए ये आपका फोर इधर ले, लेके जा सकते हो ना, ये फोर यहाँ से हमने हटाया उधर पहुंचा दिया। Four x square, four upon x square, ये भाई इक्वेशन नंबर वन हो गई, ये आपकी इक्वेशन नंबर टू हो गई। थोड़ा सा फास्ट करना है तो आप लोगों को यहाँ पे फोर कॉमन ले लेना है, ऊपर हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक, minus one upon x square. हम लोग क्या करेंगे, घटा रहे हैं क्योंकि हमको चाहिए x square minus one upon x square, तो इक्वेशन फर्स्ट में से इक्वेशन सेकंड को हम लोग घटा रहे हैं। तो जैसे ही आप घटाओगे तो फोर कॉमन हो जाएगा, x square minus one upon x square. अब ये आपका sec square A, sec square A इधर भी घट जाएगा, माइनस का टेन स्क्वायर ए, माइनस का टेन स्क्वायर ए, ठीक। इसकी वैल्यू होती है वन के बराबर, इसकी वैल्यू वन के बराबर होती है। तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो x square minus one upon x square की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, एक बटे चार, एक बटे चार हो गई। लेकिन आपसे पूछा गया है भाई इसकी वैल्यू पूछी गई है, तो दो इंटू हमने इसकी वैल्यू एक बटे चार निकाल ली, एक बटे चार कर देंगे, यहाँ से ये कैंसिल आउट हो गया, एक बटे दो जो है वो इसका राइट आंसर बन जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन दे रखा है कि एक समोसा विक्रेता अपने दोस्त के साथ अपनी व्यवसायिक स्थिति पर चर्चा करता है। वह कहता है पिछले वर्ष और इस वर्ष के बीच उसने अपनी आय को दो तीन गुनी कर ली है। बहुत स्कोप दिख रहा है, उसने अपनी आय को जो है तीन गुना कर लिया है और प्रत्येक समोसा बीस रुपए का बिकता है, यहाँ तो पाँच रुपए में मिलता है। उसने पिछले वर्ष एक लाख बीस एक लाख बीस हजार रुपए का लाभ कमाया। अच्छा अभी आप देखोगे तो उसने क्या बोल रहा है, उसने अपनी आय को तीन गुना कर लिया है, उसने अपनी आय को तीन गुना कर लिया है और पिछले वर्ष उसने एक बीस का जो है लाभ कमाया है। तो अगर अभी आप देखोगे इस टाइम के बारे में बोल रहा है, अब जो है वो तीन गुना कर चुका है, यानी लाभ अब कितना कमाएगा, इसका जस्ट जस्ट आपको इसका तीन गुना कर देना है, तीन लाख साठ हजार। तो तीन लाख तीन लाख साठ हजार रुपए करंट टाइम में हो गया, तीन लाख साठ हजार रुपए। ये क्या है, पूरे वर्ष का, पूरे वर्ष का। तो आपसे बोला गया है कि इस वर्ष औसतन प्रतिमाह कितने समोसे बेचता था, तो इसको आपको डिवाइड करना है किससे, बारह से। तो ये प्रति पर महीना आ जाएगा, पर मंथ आ जाएगा कितना, इसको कैंसिल इसको कैंसिल करोगे तो ये आपका हो जाएगा तीस हजार। तो तीस हजार रुपये एक गवर्नमेंट जॉब के बराबर तीस हजार रुपये जो है वो पर महीने निकालता है प्रॉफिट, प्रॉफिट किससे, समोसा बेचकर। बहुत ज़्यादा स्कोप है। तो आपसे बोला गया है प्रतिमाह कितने समोसे बेचता है, तो आप देख सकते हो तीस हज़ार रुपये के उसने समोसे बेचे हैं और बीस रुपये का एक समोसा मिल रहा है, अपान में इसको बीस कर देंगे, कैंसिल आउट करेंगे तो ये आपका हो जाएगा वन फाइव जीरो जीरो, पंद्रह सौ। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो इसका राइट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है कि जतिन 7.5 किलोमीटर अधिक दूरी तय करता है, यदि वह प्रति घंटे 4 किलोमीटर की बजाय 9 किलोमीटर चलता है, उसके द्वारा तय की गई दूरी जो है किलोमीटर में क्या होगी। तो अभी जो डिस्टेंस दे रखी है ना, तो डिस्टेंस में जो रेशियो है वो चार अनुपात नौ का है। तो यहाँ पर प्रति घंटे, सॉरी स्पीड में जो रेशियो दे रखा है, प्रति घंटे अगर आप चल रहे हो तो वो स्पीड होता है, स्पीड में जो रेशियो है वो चार अनुपात नौ है, टाइम यहाँ पर कांस्टेंट दे रखा है, तो जो डिस्टेंस है ये आपकी स्पीड हो गई, ये आपकी डिस्टेंस हो गई, इसका रिवर्स हो जाएगा नौ अनुपात चार, नौ से चार जा रहा है मतलब कि पाँच, ये जो पाँच आया है ये किसके बराबर है, सात पॉइंट पाँच के बराबर, पाँच जो आया है वो किसके बराबर है, सात पॉइंट पाँच के बराबर। तो एक जो है, एक वो किसके बराबर होगा, वन पॉइंट फाइव के बराबर। आपसे पूछा गया है उसके द्वारा तय की गई दूरी वास्तव में उसकी दूरी कितनी है, तो वास्तव में तो ये है ना, इसकी वैल्यू निकाल देंगे पॉइंट वन फाइव कितना हो जाएगा, सिक्स, सिक्स किलोमीटर। तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये आपका क्या लिखा हुआ है भाई, तेरह जोड़ा गया है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कितना जोड़ा गया है, आठ छः चौदह छब्बीस जोड़ा गया है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये कितना जोड़ा गया है, प्लस उनतालीस किया गया है। तो आगे क्या होगा, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तीन उनतालीस, तेरह चक्कू बावन, बावन ऐड किया जाएगा तो कितना हो जाएगा, फाइव आठ पाँच तेरह, एक सौ पैंतीस। तो यहाँ पर जो है वो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दे रखा है कि एक टंकी में दो नल हैं, पहला नल, पहला टंकी में पानी भरता है, दूसरा जो है वो खाली करता है, ठीक है। टंकी चार घंटे में भर जाती है जब पहला नल खुला होता है, तो एक नल हो गया, एक हो गया बी, ठीक। अब बोल रहे हैं कि भाई चार घंटे में भर जाता है, अगर पहला वाला चल रहा है तो सिर्फ चार घंटे में भर देता है। बारह घंटे में जब दोनों नल खुला होते हैं, बारह घंटे में तब भरता है भाई जब दोनों नल खुला होते हैं, तो दोनों को खोल दीजिए, कितना समय लगता है, बारह, ठीक है। तो पूर्ण टंकी को खाली करने में केवल दूसरा, पूर्ण टंकी को खाली करने में कितना समय लगेगा जब दूसरा वाला खुला होता है। तो देखिए यहाँ पर टोटल वर्क कितना हो जाएगा, बारह। एफिशिएंसी देखोगे तो ये तीन की एफिशिएंसी से भरता है, और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक, जब दोनों दोनों पाइप खुले होते हैं तो भरने वाला सिर्फ एक की एफिशिएंसी से भर पाता है, यानी ए की जो एफिशिएंसी है वो तीन हो गई और जो बी की एफिशिएंसी है वो कितनी हो गई, दो हो गई। तभी तो जोड़ोगे तब एक आएगा आपका, क्योंकि जो खाली कर रहा है उसके लिए माइनस का यूज करेंगे, खाली खाली जो कर रहा है उसके लिए माइनस का यूज करेंगे। तो ए जो है वो तीन से क्या करता है, फिल करता है, फिल करता है, और बी बराबर दो, ये दो की एफिशिएंसी से खाली करता है, ठीक है। आपसे बोला गया है कि दूसरा वाला, दूसरा वाला भाई टोटल वर्क हमारे पास बारह है, बात हो रही है जो खाली करता है किस कितनी स्पीड से, दो की स्पीड से, अपान दो कर देंगे बराबर छः घंटे। ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो टाइम एंड वर्क का जो क्वेश्चन है वो हर एक एग्जाम में, हर एक शिफ्ट में पूछा जा रहा है और दो से तीन क्वेश्चंस आ रहे हैं। टाइम एंड वर्क में आपका ये है पाइप और टंकी वो वाले क्वेश्चंस वो एक ही में आ जाते हैं, ठीक है, दोनों का कॉन्सेप्ट सेम है। पाइप ए जो है, पाइप बी है और पाइप सी है। पाइप ए जो है आठ घंटे में, पाइप बी है वो पी घंटे में, पाइप सी है जो चौबीस घंटे में टंकी भर सकता है। यदि सभी पाइप खुले हैं तो टंकी को भरने में दो पॉइंट चार घंटे लगते हैं, कुल टाइम जो है दो पॉइंट चार घंटे लगते हैं, तो पी का मान बताना है। क्वेश्चन थोड़ा सा उल्टा कर दिया गया, बाकी कॉन्सेप्ट वही सेम है। आपको क्या करना है, सबसे पहले टोटल वर्क निकालना है। तो हम लोग क्या करेंगे भाई, यहाँ पर मान लेते हैं ये टोटल वर्क जो होगा वो चौबीस पी होगा। आठ पी और चौबीस का अगर आप एलसीएम निकालोगे तो वो इतना ही निकल के निकल कर आएगा। अब उसके बाद इसकी एफिशिएंसी देखोगे, अगर इसकी एफिशिएंसी देखोगे फर्स्ट वाले की, तो वो एफिशिएंसी आपकी निकल कर आएगी थ्री पी। इसकी एफिशिएंसी कितनी होगी चौबीस, और इसकी एफिशिएंसी होगी पी। अब बोल रहा है भाई तीनों को एक साथ खोल दिया जाता है, टोटल कितना आपका है चौबीस पी, तीनों को जोड़ दीजिए तीन पी चौबीस प्लस पी, यानी फोर पी प्लस चौबीस, फोर पी प्लस चौबीस, यही तो हम लोग करते आ रहे हैं। पीछे क्वेश्चन में हमने ये भी किया था, यही सेम प्रोसेस बराबर दो पॉइंट चार। अब की बार हमको आंसर पता है, पिछले वाले क्वेश्चन में हमको ये चीज़ नहीं पता थी, ये हमको निकालना था, अब की बार ये हमको पता है और यहाँ पर पी की वैल्यू निकालनी है। चौबीस ये आपका है, इधर आपका हो जाएगा पॉइंट वन, पी बराबर पी बराबर point four P plus two point four, point four इधर आएगा तो कितना हो जाएगा पॉइंट सिक्स पी बराबर टू पॉइंट फोर, ठीक, और ये पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो जाएगा, पी बराबर चौबीस बटे छः, यानी पी बराबर कितना हो जाएगा चार। तो ये पी क्या आया है, चार घंटे में फिल करेगा, तो पी की वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी चार। ऑप्शन नंबर तीन जो है वो इसका करेक्ट होगा। सेम क्वेश्चन है, अगर यहाँ पर पी की वैल्यू दे देते और ये आपसे पूछा जा रहा होता तो आप क्वेश्चन को इजीली कर लेते, लेकिन यहाँ पर बीच में पी डाल दिया गया है, इस वजह से थोड़ा सा आपको लगेगा कि डिफिकल्ट हो गया, बाकी क्वेश्चन बिल्कुल सेम है। अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है, नीचे बार ग्राफ में एक्स वाई जेड कंपनी के पिछले दस, दस वर्षों में बिक्री की गए पर्सनल कंप्यूटरों की सूचना दर्शाई गई है। वर्ष 2010 में एक्स वाई जेड द्वारा कितने यूनिट बेचे गए? वर्ष 2010 में, 2010 का जो है आप यहाँ पर देख सकते हो ये किसके बराबर है, तीस, तीस के बराबर है, क्योंकि आपको ये देखना है ना, ये वाला ग्राफ तीस के बराबर है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो करेक्ट हो, हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक मैन जो है वो अपने सन से जो है नाइन टाइम्स है, तो सन एक्स मान लेते हैं, तो जो उसका फादर है वो नाइन एक्स हो जाएगा। टू ईयर्स हेंस यानी दो साल बाद, दो साल बाद तो एक्स प्लस दो कर लेंगे इधर और नाइन एक्स प्लस टू कर लेंगे इधर। दो साल बाद father will be one year less than six time as old son, तो ये जो है आपका छः गुना हो जाता है, छः गुने से एक कम। तो इस साइड अगर हम एक बढ़ा देंगे तो ये जो ये जो सन है वो छः गुना हो जाएगा। बस इसको आपको सॉल्व करना है और फाइंड देयर प्रेजेंट एज, दोनों की एज आपको निकालनी है। तो छः एक्स प्लस बारह बराबर नाइन एक्स प्लस तीन, नाइन एक्स प्लस तीन। तो ये आपका इस साइड आएगा, इस साइड आएगा तो ये कितना हो जाएगा, नौ तीन बारह बराबर तीन एक्स, एक्स बराबर कितना हो गया तीन, और नाइन एक्स बराबर कितना हो जाएगा सत्ताईस। तो तीन और सत्ताईस, ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आपको इसमें बताना है कि सबसे जो है वो बड़ी भिन्न कौन सी है। बहुत ही सिंपल सा है, ये कितना हो जाएगा एक बटे पाँच, ये कितना लिखा हुआ है एक बटे चार, ये कितना लिखा हुआ है एक बटे आठ, ये कितना लिखा हुआ है एक बटे चार सौ, एक बटे चालीस, एक बटे चालीस, यानी एक बटे पाँच, एक बटे चार, एक बटे आठ और एक बटे चालीस। इसमें आपको बताना है कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। सीधे सीधे देखकर आप बता सकते हो, जिसकी हर में जितनी वैल्यू ज़्यादा, जिसकी हर में वैल्यू ज़्यादा उसकी ओवरऑल वैल्यू कम। हर में ये देखिए चालीस लिखा हुआ है, तो हर में अगर आपका ज़्यादा है तो ओवरऑल वैल्यू जो है वो सबसे कम हो जाएगी। तो एक बटे चालीस, उससे बड़ा कौन सा होगा, उससे बड़ा होगा एक बटे आठ, उससे बड़ा क्या होगा एक बटे पाँच। जिसकी हर में सबसे कम वैल्यू होगी, क्योंकि भाई ऊपर अंश तो सभी का सेम है, तो इस वजह से ये जो है आपका क्रम निकल कर आएगा। और सबसे बड़ा आप देख सकते हो यहाँ पर एक बटे चार होगा। और ये एक बटे चार कहाँ से आया था, ये पाँच बटे बीस से। तो ऑप्शन आप देखोगे पाँच बटे बीस, तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दे रखा है, नीचे दिया गया पाई रेखा चित्र 2017 के दौरान यहाँ पर कुल आंकड़े अवेलेबल हैं। सीधा सीधा देखिए, कुल जो टायर है वो एक लाख अस्सी हज़ार है। सी द्वारा आपको बताना है कुल टायर। भाई यहाँ पर देख सकते हो ये पाई चार्ट बना हुआ है, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू एक अस्सी ट्रिपल जीरो। और आपसे क्या बोला गया है सी द्वारा, सी का शेयर आप देखिए कितना है पाँच परसेंट, तो पाँच परसेंट की वैल्यू आप लोगों को निकालनी है। यहाँ पर हमने जस्ट बीस से डिवाइड किया है, तो इस साइड भी आपको क्या करना है, बीस से डिवाइड कर देना है। कितना हो जाएगा, एक जीरो कैंसिल हो जाएगा और नाइन थाउजेंड, नौ हज़ार। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दे रखा है, विमल ने पाँच हज़ार रुपये का ऋण कमल को दो साल के लिए और सुमल को तीन हज़ार का ऋण चार साल के लिए एक ही ब्याज दर पर दिया। दोनों का जो कंबाइंड ब्याज है वो बाईस सौ रुपये है, तो आपको यहाँ पर रेट बताना है। तो देख सकते हो हमने माना यहाँ पर आर परसेंट इंटरेस्ट होगा, तो आर परसेंट इंटरेस्ट के हिसाब से पाँच हज़ार पाँच हज़ार इंटू ये आपका हो जाएगा टू are, दो साल के लिए है तो टू are हो गया। अपान में क्या करेंगे हंड्रेड प्लस इसका अगर आप निकालोगे तीन हज़ार का चार साल के लिए तो तीन हज़ार into four R, four R upon hundred. दोनों का हमने क्या निकाला, एस आई निकाल कर बराबर कर दिया किसके, बाईस सौ के। इसको कैलकुलेट करना है, zero zero cancel, zero zero आपका कैंसिल, यहाँ से भी जीरो जीरो कैंसिल आउट हो गया। अब उसके बाद ये आपका हो गया पाँच दूनी दस, सौ आर प्लस ये आपका हो गया एक सौ बीस आर, एक सौ बीस आर बराबर बाईस सौ, बाईस सौ, एक सौ बीस प्लस सौ, दो सौ बीस आर, दो सौ बीस आर बराबर बाईस सौ। तो सीधा सीधा आप देख सकते हो यहाँ पर आर बराबर कितना हो जाएगा दस, तो आर की वैल्यू हो गई दस परसेंट। ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन दे रखा है कि भाई रवि के पास जो है सात सौ तेरह पॉइंट सात नौ, सात सौ तेरह पॉइंट तीन नौ अकाउंट में इतने रुपए थे, उसने चार सौ पचास रुपये चार सौ पचास पॉइंट सात पाँच जमा कर दिए, चार सौ पचास पॉइंट सात पाँच उसने जमा कर दिए। कितने हो गए टोटल उसके पास, नौ पाँच चौदह, सात तीन दस एक ग्यारह, और ये आपका हो गया चार छः, इतने रुपए उसके पास हो गए अकाउंट में। अब आगे बोल रहा है कि उसने रुपए निकाले पाँच टी शर्ट के लिए जो कि एक सौ तेईस पॉइंट सात नौ की थी। भाई एक टी शर्ट का कॉस्ट है एक सौ तेईस पॉइंट सात नौ, ऐसी उसने पाँच टी शर्ट खरीदी और इतने रुपए के लिए उसने बैंक से रुपए निकाले, तो भाई उसने कितने निकाले होंगे जितने की वो टी शर्ट होंगी। तो एक सौ तीन पॉइंट सात नौ इसको आप मल्टीप्लाई करा दीजिए, कितना हो जाएगा, सात पना पैंतीस, चार उनतालीस, तीन पंद्रह, तीन अठारह और बारह पंचे साठ एक इकसठ, तो ये आपका हो गया छः सौ अठारह पॉइंट छः नौ। अब उसके अकाउंट में कितने रुपए बचे होंगे ये आपको कैलकुलेट करना है। तो भाई टोटल इतने रुपए थे, इतने का उसने टी शर्ट टी शर्ट खरीदी है, उसी के लिए उसने निकाला होगा, तो यहाँ से हम लोग इसमें से घटा देंगे तो ये कितना बचेगा नाइन, ठीक है, और यहाँ से आपका कितना बचेगा वन, ये पाँच। तो आप देख सकते हो फोर ऑप्शन जो है वो आपका मैच हो रहा है, फोर ऑप्शन जो है वो मैच हो रहा है। तो पूरा कैलकुलेट करने की भी आपको नीड नहीं थी। तो यहाँ पर जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा five four five point point one nine. तो यहाँ पर आपका वन, ठीक, सात चार ग्यारह हो जाएगा, तो ये आपका बनेगा पाँच सौ पैंतालीस पॉइंट एक नौ, ठीक है। यहाँ तक आप सॉल्व करोगे, आगे देखोगे तो ऊपर ये आपका वन होगा, इससे घटाओगे तो फाइव आएगा, ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन जो है वो आपका दे रखा है, एक ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल है, उसमें जो है बी वाला कोण, बी कोण जो है वो समकोण है, बी कोण जो है वो समकोण है, ए पर जो है वो साठ डिग्री है, तो भाई सी पर कितना हो जाएगा तीस, सीधा सीधा। आपसे पूछा गया है भाई sine square A minus cos square A plus tan square A plus tan square, इसकी वैल्यू निकालनी है, इसकी वैल्यू क्या होगी। तो इसमें आपको कुछ करना ही नहीं है, ए बराबर आपका साठ डिग्री दे रखा है, साइन साठ कितना होता है, साइन साठ होता है अंडर रूट तीन बटे दो, स्क्वायर करोगे तो ये आपका हो जाएगा तीन बटे चार, ठीक। कास साठ कितना होता है एक बटे दो, स्क्वायर करोगे तो एक बटे चार हो जाएगा। टेन टेन साठ कितना होता है रूट तीन, स्क्वायर करोगे तो ये आपका हो जाएगा तीन। यहाँ से कितना हुआ दो बटे चार यानी एक बटे दो प्लस तीन कितना हो जाएगा तीन से एक बटे दो यानी तीन दूनी छः एक सात बटे दो, ठीक। तो यहाँ पर सिक्सटी नाइन का जो आंसर है वो सात बटे दो होगा, ऑप्शन नंबर फोर जो है वो इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, निखिल और दिबू एक कार्य को क्रमशः तीस दिन में और चालीस दिन में कर रहे हैं। ये टाइम एंड वर्क का तीसरा क्वेश्चन है, ठीक है। टाइम एंड वर्क का यहाँ पर ये तीसरा क्वेश्चन देखने को मिला है। तो यहाँ पर आप देखोगे निखिल तीस वर्ष तीस दिन में करता है और चालीस दिन में करता है। जब वे अकेले कार्य करते हैं जब वे अकेले कार्य करते हैं, ठीक है, अलग अलग, ठीक है, यदि वे दोनों आठ दिन तक साथ काम करते हैं तो समान काम को पूरा करने के लिए कितना दिन कितना कार्य बाकी रहेगा, ठीक है। तो अभी आप देखिए तीस और चालीस है, टोटल वर्क आपके पास कितना हो गया एक सौ बीस, ये आपका हो गया एफिशिएंसी फोर और यहाँ पर एफिशिएंसी हो गई तीन। अब बोल रहा है कि यदि वे आठ दिन तक आठ दिन तक साथ में काम करते हैं, दोनों की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी सेवन, आठ दिन तक काम करेंगे कितना हो जाएगा छप्पन, छप्पन हो गया। तो अभी आप देखोगे शेष काम कितना बचेगा, आपसे बोला गया है भाई कितना कार्य बाकी रहेगा, तो शेष काम आपको निकालना पड़ेगा। रिमेनिंग वर्क, रिमेनिंग वर्क कितना होगा चार और छः पाँच ग्यारह, चौंसठ जो यूनिट वर्क है वो बच जाएगा। आपसे बोला बोला गया है कि समान कार्य को पूरा करने के लिए कितना कार्य बाकी रहेगा, कितना कार्य बाकी रहेगा वो तो आपको फ्रैक्शन में निकालना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर तो आपने इस यूनिट माना है तो आपको फ्रैक्शन में निकालना पड़ेगा। फ्रैक्शन कैसे निकलता है, कितना बचा है, टोटल कितना है एक सौ बीस, ठीक है। तो इसको हम कैंसिल आउट करेंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा आठ अट्ठे चौंसठ और ये पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, तो यानी कि आठ बटे पंद्रह इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वो करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये जो क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। बोर्ड मास के नियम पर आधारित है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। पैंतीस प्लस पैंतीस का पॉइंट जीरो सिक्स, पैंतीस का पॉइंट जीरो सिक्स प्लस पचहत्तर का आधा कितना होगा, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन दे रखा है, बारह घड़ियां बेचकर दुकानदार दो घड़ियों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ कमा लेता है, तो आपको परसेंटेज लाभ बताना है। तो भाई परसेंटेज लाभ के लिए कितना उसने लाभ कमाया है, दो घड़ियों के विक्रय के बराबर उसने लाभ कमाया है, ठीक है। तो बारह उसने बेची है, लेकिन यहाँ पर अपान में तो हम लोग क्रय मूल्य लिखते हैं ना, तो ये जो बारह घड़ियों का क्रय मूल्य है, लाभ को अगर आप हटा दोगे तो ये दस बचेगा, कितना हो जाएगा एक बटे पाँच, एक बटे पाँच किसके बराबर होगा बीस परसेंट, डायरेक्ट निकल कर आ जाएगा, आपको ज़्यादा इसमें तामझाम करने की आवश्यकता नहीं है। ऑप्शन नंबर जो ए है वो इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दे रखा है, इसमें आपको एरिया बताना है। तो देख सकते हो एक अजीब सा ट्रायंगल दे रखा है, सॉरी एक अजीब सा क्वाड्रिलेटरल दे रखा है जिसमें आपको एरिया बताना है। तो इसके लिए आपके पास कोई भी फार्मूला नहीं होगा, लेकिन अगर आप इसको ध्यान से देखोगे, यहाँ पर हम ये लाइन अगर इस तरीके से मिला देते हैं तो ये एक 98 डिग्री एंगल बन रहा है और यहाँ पर भी एक 90 डिग्री एंगल बन रहा है। ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया राइट एंगल ट्रायंगल, और ये भी इस साइड में राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। और राइट एंगल ट्रायंगल का जो एरिया है वो हम लोग इजीली लिख सकते हैं एक बटे दो गुणे आधार गुणे लंब, यानी एक बटे दो गुणे पंद्रह गुणे पंद्रह, कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस बटे दो। इस पार्ट का जो एरिया आया है, इस पार्ट का जो एरिया है वो इतना हो गया। इस पार्ट का एरिया कितना आएगा भाई एक बटे दो गुणे तीन गुणे इक्कीस। दोनों पार्ट का हम लोग अलग अलग एरिया निकालेंगे क्योंकि ये एक ट्रायंगल इस साइड बन रहा है, एक ट्रायंगल इस साइड बन रहा है। कितना हो गया तिरसठ बटे दो। दोनों को ऐड कर देना तभी तो क्वाड्रेटल का एरिया निकल कर आएगा। ये आपका हो गया आठ और यहाँ से कितना हो गया आठ, दो सौ अट्ठासी अपान दो, कितना हो जाएगा one four four, one four four, one four four जो भी यूनिट दे रखी होगी। ऑप्शन नंबर फोर जो है वो इसका करेक्ट हो जाएगा।
ठीक है, ऑलरेडी हम लोग ऐसा क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं, तो इजी सा क्वेश्चन है। यहाँ पर इसका जो आंसर है वो सड़सठ आएगा, आप लोग इसको कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर अब आप देखोगे अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि बहुपद ए अल्फा और बीटा के जीरो हैं यानी कि ये आपके रूट हैं, ठीक है, तो आपको alpha square plus beta square upon alpha की पावर माइनस दो प्लस बीटा की पावर माइनस दो की वैल्यू निकालनी है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो अल्फा प्लस बीटा किसके बराबर हो जाएगा, यहाँ पर पाँच के बराबर, माइनस का बी पाने होता है, अल्फा इंटू बीटा सी पाने होता है, यानी कि छः बटे एक, यानी अल्फा इंटू बीटा बराबर छः हो जाएगा। आपसे बोला गया है अल्फा स्क्वायर, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं कि ये लिखा क्या हुआ है, alpha square plus beta square. अब अपान में इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये आपका हो जाएगा one upon alpha square plus one upon beta square बराबर। थोड़ा सा स्पीड में क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये आपका हो जाएगा alpha square plus beta square into alpha plus alpha into beta. भाई अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो ये कितना आएगा, अल्फा इंटू बीटा आएगा डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर में आपका अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर आएगा और ऊपर आपका बचेगा alpha square plus beta square. ठीक है, तो ये आपका ऊपर चला गया, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, कितना बच गया अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर। यानी जो आपसे पूछा गया है वो बेसिकली ये पूछा गया है। तो आप देख सकते हो भाई अल्फा बीटा की वैल्यू छः है तो alpha square plus beta square की वैल्यू कितनी हो जाएगी थर्टी सिक्स, ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। तो देख सकते हो ये टाइम एंड वर्क का चौथा क्वेश्चन है, एक ही शिफ्ट का पेपर है, ऐसा नहीं कि सारे इसमें मिला दिए गए होंगे। दस दस दो हज़ार अठारह शिफ्ट थर्ड का एक पेपर है जिसमें आप देख सकते हो ये टाइम एंड वर्क का चौथा क्वेश्चन है। तो ए किसी कार्य को पाँच दिन में करता है जबकि बी इसी कार्य को दस दिन में करता है, पाँच हो गया दस हो गया। वे मिलकर कार्य प्रारंभ करते हैं, लेकिन कार्य प्रारंभ होने के इसको बाद में देखते हैं भाई, यहाँ पर दस कर लेंगे टोटल वर्क। एफिशिएंसी देखिए एक, सॉरी इसकी एफिशिएंसी हो जाएगी दो और इसकी एफिशिएंसी हो जाएगी एक। अब देखिए कार्य समाप्त होने के चार दिन पहले ए को कार्य छोड़ना पड़ता है, ए को कार्य छोड़ दिया, लास्ट के चार दिन तक सिर्फ बी ने काम किया, ये आपका ए है और ये बी है, लास्ट के चार दिन तक सिर्फ बी ने काम किया, बी ने लास्ट में चार यूनिट काम किया, ए ने कितने दिन तक काम किया था? तो अभी आप देखिए ए ने कितने दिन तक काम किया, ये बी ने काम किया लास्ट के चार दिन तक, कितना काम बच गया भाई, रिमेनिंग वर्क देखेंगे ना, रिमेनिंग वर्क ये कितना निकल कर आया है जब दोनों ने मिलकर काम किया था, दोनों किस यूनिट से मिलकर काम कर रहे होंगे, तीन यूनिट से, छह यूनिट काम किया गया है तीन यूनिट की एफिशिएंसी से, तो कितना टाइम लगा होगा, दो दिन, दो दिन तक दोनों ने मिलकर काम किया था। फिर उसके बाद में चार दिन तक ए ने, चार दिन तक बी ने काम किया, ए तो छोड़कर चला गया था। अगर आपसे यहीं पर पूछा जाता कि भाई टोटल कितना समय लगा, तो दो दिन ये हो गए और चार दिन ये हो गए, टोटल जो टाइम लगता वो छः दिन लगता। लेकिन आपसे तो बोला गया है कि ए ने कितने दिन तक काम किया था, ए ने सिर्फ उतने ही दिन काम किया जितने दिन दोनों ने मिलकर काम किया है। तो दोनों ने मिलकर कितना काम किया था भाई, छः यूनिट काम किया है, वो छः यूनिट तीन की एफिशिएंसी से किया गया है, कितना समय लगेगा, दो दिन। तो ऑप्शन जो है वो दो इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन दे रखा है कि किसी संख्या का किसी संख्या का 108 परसेंट, तो x मान लेते हैं x का 108 परसेंट किसके बराबर है, 189 के बराबर है। तो इसको कट करोगे 9 से, ये हो जाएगा बारह नमा एक सौ आठ, ये ये हो गया आपका 21, तीन चौको बारह, तीन सत्ते इक्कीस, चार से कैंसिल आउट हो जाएगा 25, ठीक है। तो x बराबर कितना हो जाएगा पच्चीस गुणे सात यानी कि एक सौ पचहत्तर। तो एक सौ पचहत्तर यहाँ पर राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो करेक्ट होगा। अभी आपको यहाँ पर एलसीएम निकालना है 20, 40, 25 और 30, ठीक है। 20 को आप लिखोगे पाँच गुणे चार, चालीस को लिखोगे आठ गुणे पाँच, पच्चीस तो पच्चीस को पड़ा रहने दो ऐसे ही, और ये आपका कितना हो जाएगा तीस, तीस को लिख सकते हो पाँच गुणे दो गुणे तीन। एलसीएम निकालने के लिए मैक्सिमम चीज़ें लिखते हैं तो आठ हो गया, पाँच और पच्चीस के लिए, और ये पाँच के लिए हम लोग हम लोगों ने पच्चीस लिख लिया, ये भी हो गया। उसके बाद तीन भी आ रहा है तो तीन को भी ले लेंगे, पच्चीस अठे दो सौ, दो सौ गुणे तीन छः सौ, तो यहाँ पर जो एलसीएम है वो कितना हो गया छः सौ। अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है x बराबर y पचास परसेंट यानी y बटे दो, तो आपको बताना है कि 25 का y परसेंट, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो 25 y का 25 परसेंट y बटे चार, y बटे चार, y बटे चार कितना होगा, अगर हम यहाँ पर एक बटे दो से मल्टीप्लाई करा देंगे तो y बटे चार बराबर क्या होगा x बटे दो। बेसिकली आपको ऑप्शन में x बटे दो देखना है, तो ये तो x बटे दो नहीं है, ये भी x बटे दो नहीं है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये आपका कितना दे रखा है, ये भी x बटे दो नहीं है, ये भी x बटे दो नहीं है, तो आपका जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर कोई ऑप्शन मैच ही नहीं हो रहा था। तो ये जो क्वेश्चन है उसके ऑप्शन यहाँ पर नहीं मैच हो रहे हैं, तो इसको जो है इग्नोर कर दिया गया था, नीचे आपका नोट दे रखा हुआ है, ठीक है। तो आपको x बटे दो ढूंढना था, जो कि यहाँ पर x अपान दो कोई भी नहीं दे रखा है। तो यहाँ पर सारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। कैसी लगी आप आज की ये क्लास आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, और जो क्वेश्चंस हमने पूछे हैं उनका आंसर आपको जरूर से बताना है। मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye, take care.